Students, आज मैं आपको कुछ important definitions पढ़ाऊंगी, geometrical figure की. अब point क्या होता है? A fine dot made by the sharp pencil or geometrical figure having no length, breadth and height. It's called point. Point एक dot होता है, ना उसकी height होती है, ना length होती है, और ना ही breadth होता है. Next है, line segment. Line segment, दो dot के बीच में कीची हुई line को line segment करना है. आपको यह ध्यान रखना है, कि दो dot होनी चाहिए, दो points होने चाहिए, उसके line segment को हम कहेंगे, उस दोनो dot को जोडने वाली line को हम कहेंगे, line segment. It has defined length, इसकी lembाई होती है, defined होती है, तो 3 cm की lembाई होगी, 4 cm की, तो defined होगा कि कितनी lembाई है. बलके line क्या है? इंफाइनाइट है, देखें, इधर भी arrow है, और इधर भी arrow है, तो बच्चे यही पर आप लोगं confused हो जाते हो, कि line segment और line क्या होती है? Line अंगिनित लंबाई होती है, no defined length, चीक है? But line segment, दो point के बीच में खिची हुई line को, line segment कहा गया है. Next is ray, ray जैसे sun से आपकी रोशनी आती है, तो हम कहते है न, ray, तो वैसे ही, एक point से अगर रोशनी आती है, तो एक point आपका define है, कि यहां से आ रही है, बढ़ दूसरा कहा जा रही है, वो नहीं defined है, clear? आप ray क्या है? A ray is a geometrical figure, which has one end point, P ends and end point, okay? Now, angle, angle क्या होता है? तो ray अगर आपने समझी लिया होगा, कि एक defined point है, और कहां से तक जारी है, यह नहीं पता. तो अगर ऐसे तरह से दो ray निकलती हैं, एक point से, तो उनके बीच वाले distance को हम angle का नाम दे रहे हैं. Next है आपका line, दो lines है, M and N नाम की, line क्या होती है? एक end point से शुरू हुई, एक point कहीं अंगिनत से शुरू हुई और अंगिनत में जा रही हैं. यह भी अंगिनत जगे से आ रही है, और कहीं और चली जा रही है, तो दो lines अगर एक दूसरे को काट रही है, जिसका नाम L और M है, तो भी नाम दे सकते हो, पर line को हम generally L, M, N नाम देते हैं. तो वो जब एक दूसरे को काटे की, तो हर एंगल के बीच में ही थे कि यह एंगल फोम होगा, ठीक है? तो यहां तक आप इसको समझ में, होफुली यह 5 पॉइंट्स आपको समझ में आ गया होगा, बाई!